तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा वुमेन्स कबड्डी लीग है उसका भाई जो आज के दिन का एकमात्र मैच और टूर्नामेंट का तीसरा मैच जो कि खेला जाएगा Eaglets women versus Titanic women's के बीच में। अब यहाँ पर देखिए भाई जो ईगलेट्स वुमेन्स की टीम है ना, इन्होंने अपना एक मैच खेल रखा है। वहीं अगर बात करें भाई टाइटैनिक वुमेन्स की टीम की, तो ये भाई अभी तक एक भी मैच नहीं खेल पाए और ईगलेट्स वुमेन्स की टीम यहाँ पर मैच हार के आ रही है अपना। वहीं अगर भाई बात करोगे यहाँ पर टाइटैनिक वुमेन्स की टीम की, तो इनकी तरफ से भाई दो से तीन ऐसी प्लेयर रहेंगी जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगी और इन्हीं के फेवर में थोड़ा सा हम टीम बनाने वाले। ईगलेट्स वुमेन्स थोड़ी सी वीक टीम नजर आती है यहाँ पर, तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। अब अगर दोनों ही टीम्स की बात करें तो ईगलेट्स वुमेन्स की तरफ से भी आपको एक से दो ऐसी प्लेयर देखने को मिलेंगी जो परफॉर्मेंस अच्छी देंगी, लेकिन भाई मतलब वो अपनी टीम को जिता नहीं पाती। रीज़न क्या है, क्योंकि उनकी बाकी जो प्लेयर्स है ना उनका सपोर्ट उन्हें बहुत ही ज़्यादा कम मिलता है। लेकिन भाई उसका हमें मैटर मतलब हमारे लिए इतनी मैटर नहीं करता वो, हमें बस मेन जीएल पर फोकस करेंगे, स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी कम रखेंगे। उसका रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। टाइटैनिक जो वुमेन्स की टीम है ना, इन्होंने अभी तक इस सीजन का एक भी मैच नहीं खेला, यानी कि ये पहला ही मैच खेलने वाली है। और यहाँ पर इनके इनके मतलब फेवर में हम ना तो क्लियरली इनके फेवर में टीम बना सकते, ना ही क्लियरली इनके अगेंस्ट में। रीज़न क्या है, क्योंकि भाई अभी पता नहीं है इनके पास प्लेयर्स कैसे है कैसे नहीं है, क्योंकि कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो बिल्कुल नए हैं जो इसी सीजन ऐड हुए हैं, तो उनके ऊपर भाई थोड़ी सी नज़रें बना के रखनी पड़ेगी। यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए जो डी काटूशाबे लास्ट सीजन भी खेली थी और गजब की प्लेयर है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको इन्हें ट्राई करना है। डिफेंस सेक्शन में जरूर है, लेकिन आपके लिए एक बेहतरीन ऑलराउंडर का काम करके देंगे। सेम भाई आर कोजो के बारे में बात करूंगा, बेहतरीन डिफेंडर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से एक रहेगी, जरूर से आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ से तो इन दोनों के अलावा यहाँ से और तो कोई इंपॉर्टेंट, चलो मैं एक बार पहले टाइटैनिक वुमेन्स की ही प्लेयर देख लेता हूँ। तो यहाँ से अगर बात करें तो डी काटूशाबे खेलती नजर आएंगी, आर कोजो खेलती नजर आएंगी। इसके अलावा अगर टीम मौका देगी तो पी अटोरो या फिर भाई ना, नाका बुगो, इन दोनों में से किसी एक को और मौका दे सकती है टीम। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में बात करेंगे तो यहाँ से अगर बात करें तो आप देख सकते हो जो जे लुबांगो है इनको टीम ट्राई कर सकती है, या फिर आर नानकुम्बा को टीम ट्राई कर सकती है। और जे लुबांगो भाई लास्ट सीजन में भी स्क्वाड में थे, ज़्यादा मौका इन्हें खेलने का मिला नहीं था, तो भाई उस मतलब परफॉर्मेंस के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते, बट हाँ लास्ट सीजन भी स्क्वाड में थे और इस सीजन भी आ रहे हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से एक रहेगी अगर खेलती है तो, ठीक है। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर एस नालूताया अगर खेलेगी ना तो जीएल में रोटेशन हंड्रेड परसेंट कर लीजिएगा, सौ परसेंट बोल रहा हूँ, मतलब आप समझ सकते हो कितनी इंपॉर्टेंट प्लेयर है ये। इनका पता क्या है, ये थोड़ी सी ऐसी प्लेयर्स है कि चलेंगी ना तो बिल्कुल मतलब ताबड़तोड़ या फिर भाई बिल्कुल फ्लॉप, तो उस टाइप की प्लेयर है भाई। अगर बात करें यहाँ पर भाई आर नानकुम्बा, इनको भी आप अपनी टीम में रख सकते हो, और जे लुबांगो, इनको तो रखना ही रखना है, ठीक है। तो दो प्लेयर यहाँ से हो जाएंगी। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर जो रेडिंग सेक्शन है, यहाँ पर ई अवोरी, ई अवोरी भी लास्ट सीजन खेलती नजर आई थी। वहीं अगर बात करें एस कांसी में, ये इस सीजन भाई नई प्लेयर ऐड हुई है, ठीक है। वहीं अगर बात करें भाई यहाँ पर ई अवोरी लास्ट सीजन भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रही थी, लेकिन लास्ट सीजन इनके साथ दिक्कत क्या थी कि ये है ना भाई जो इनकी तरफ से यहाँ पर डी काटू शुभ है, इनके ये मेन रेडर थी, और यहाँ से जो ई अवोरी है ना ये बैकअप रेडर का काम कर रही थी, यानी कि कभी ई काटू शुभ आउट हो रही थी उसके बाद यहाँ पर भाई ई अवोरी का यूज किया जा रहा था। तो अगर इस सीजन भी वही होता है तो आपके लिए जीएल मिनी जीएल में इंपॉर्टेंट रहेंगी, अदरवाइज भाई अगर मेन रेडर के तौर पर ही खेलेंगी तो भाई आपके लिए स्मॉल लीग में भी इंपॉर्टेंट रहेंगी ही रहेंगी। इसके अलावा एन कानसिम्बे को भी आप अपने टीम में रख सकते हो, ये भी आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर रहेंगी। तो अब अगर बात करें सामने वाली टीम की यानी कि ईगलेट्स वुमेन्स की, तो लास्ट मैच भाई ये अपना हार के आ रही है। और यहाँ से अगर बात करें तो एस नाकाबोचो नाबाकूजा को आप अपनी टीम में रख सकते हो, बेहतरीन प्लेयर और ठीक ठाक आपको परफॉर्मेंस देती दिख जाएंगी। लेकिन भाई लास्ट मैच हसलर वुमेन्स के साथ था जो कि टूर्नामेंट की one of the strongest team है, तो भाई वहाँ पर इनका मतलब कुछ ज़्यादा काम नहीं चला था, तो वहाँ से भाई ये फ्लॉप होके आई है। यहाँ पर आप देख सकते हो चारों के चारों जो टैकल है अनसक्सेसफुल रहे, रेड में गई वहाँ पर भाई आप देख सकते हो रेड भी अनसक्सेसफुल रही, तो ये चीज़ भाई आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा भाई यहाँ पर अगर बात करें तो ई नाकामूली, ई नाकामूली ने यहाँ पर भाई एक टैकल किया था, उसके अलावा भाई यहाँ पर कुछ कमाल नहीं कर पाई थी। वैसे अनसक्सेसफुल टैकल्स की बात करें तो छः टैकल इनके अनसक्सेसफुल रहे थे, ठीक है। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर एल लालतुबी, एल नामुतेबी की, तो एल नामुतेबी ने भी यहाँ पर भाई एक सक्सेसफुल टैकल किया था। इसके अलावा भाई यहाँ पर रेडिंग में भी फ्लॉप रही थी और डिफेंस में भी यहाँ पर पूरे तरीके से फ्लॉप रही थी। आज जाइए ऑलराउंडर सेक्शन में, यहाँ पर देखिए जो आर नसांगा है इनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, बट मैं यह रिकमेंड करूंगा कि आप इन्हें जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में ज़्यादा ट्राई मत कीजिएगा। यहाँ से अगर बात करें हसलर वुमेन्स की, तो इनकी तरफ से जो जोहान लुसुबो है इनको भी आप जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, यानी कि ऑलराउंडर सेक्शन में इनकी तरफ से कोई भी अच्छा प्लेयर आपको नहीं दिखेगा। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर रेडिंग सेक्शन में, तो यहाँ से है ना आप एस नजेम्बा को हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रखिएगा, हंड्रेड परसेंट। और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इन्हें सी वी सी के दावेदार में भी रख सकते हो, क्योंकि यहाँ से इनकी परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं आएगी। बट देखिए वीक टीम के प्लेयर को सी वी सी बनाने का खतरा क्या होता है, देखिए अभी आपको समझाता हूँ, वो चीज़ दिखाता हूँ लाइव, ठीक है। यहाँ पर देखिए इन्होंने चौबीस पॉइंट यहाँ से लिए, साठ पॉइंट यहाँ से लिए, अट्ठारह पॉइंट यहाँ से लिए, ठीक है।
आपने देखा यहाँ से टोटल भाई 84 और मतलब 100 प्लस पॉइंट हो गए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर और 8 पॉइंट यहाँ से, यानी कि 120 प्लस पॉइंट हो गए इनके टोटल, ठीक है। लेकिन 84 पॉइंट है। रीज़न क्या है कि वीक टीम है ना, तो यहाँ पर देखिए चार बार टीम ऑल आउट हो गई तो माइनस सोलह पॉइंट इनके यहाँ से लग गए, चार इनके अनसक्सेसफुल रेड थी, दो इनके अनसक्सेसफुल टैकल थे, तो दस पॉइंट इनके माइनस यहाँ से लग गए, यानी कि भाई 26 पॉइंट इनके माइनस हो गए। अदरवाइज भाई आप देख सकते हो कितनी गजब की प्लेयर है। और भाई मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि इनको है ना सी वी सी बनाने में भी खतरा रहता है, बट भाई प्लेयर जिस लेवल की है ना तो बहुत ही शानदार प्लेयर है, मतलब सी वी सी बनाना बनता भी है, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ आप इन चाहो ना तो सी वी सी ट्राई कर सकते हो। वही अगर बात करें एफ नाकी यिंगी की, तो एफ नाकी यिंगी को भी आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। साथ ही साथ एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको मैं बता दूँ, छः जी एल की टीम आपका भाई आपको टेलीग्राम पर दे देगा। आप अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी भाई मेरी फाइनल टीम रहेगी ना वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। कल के मैचेस की विनिंग की बात करें तो आप देख सकते हो जितने कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए मतलब ऑलमोस्ट विन हुए थे। यहाँ पर आप देखिए जो हमारे यूजर्स है उन्होंने भाई 20 में से यहाँ पर आप खुद देखिए कि 14 कॉन्टेस्ट इन्होंने यहाँ से विन कर रखे हैं, ठीक है। तो यही भाई हम मतलब देख के अच्छा लगता है कि आप इतने अच्छे तरीके से विनिंग करते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर भाई क्लियर विनिंग हमारे मेंबर्स कर रखे हैं, यहाँ पर भी क्लियर विनिंग है, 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 ठीक है। लगातार भाई अल्ट्रा क्लीन स्वीप यहाँ पर हमारी चल रही है, आप देख सकते हो ऊपर तक जितने भी कॉन्टेस्ट हमने ज्वाइन किए सारे के सारे इजी विन यहाँ पर हमने कल कबड्डी में किए थे। अब चलिए भाई बात कर लेते हैं डेमो टीम की। तो टीम देखिए अभी जो मैं आपको बना के दिखाऊंगा ना वो प्योरली एक डेमो टीम होगी। फाइनल जो भी हमारी टीम होगी ना वो आपको मिलेगी दोस्त टेलीग्राम चैनल पर। अब टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, देखिए एक तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। दूसरा वीडियो के फर्स्ट कॉमेंट में आपको लिंक दिया है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। तीसरा अगर बाई चांस ये दोनों लिंक वर्क ना करे तो आपको क्या करना है, आपको टेलीग्राम को हटा देना है, ठीक है। मतलब ये तो मैंने हटाया, आपको नहीं हटाना। टेलीग्राम ऐप आपको अपनी ओपन करनी है, ठीक है। सर्च वाले आइकन पर क्लिक करना है, सिंपल सा आपको एट the rate लगाकर के पी एम टीम बिना स्पेस के आपको ये सर्च कर लेना है। और यहाँ पर आप ये सर्च करके देख सकते हो, ये भाई हमारा चैनल है। टॉप पर नीचे जो चैनल दिख रहे हैं बिल्कुल फेक चैनल है, तो ऊपर वाले चैनल पर जाकर आपको ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। अब चलिए भाई बात कर लेते हैं टीम की। तो चलिए भाई यहाँ से टीम की बात कर लेते हैं। तो एस नाकाबूजा को, नाबाकूजा को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पर डी डाट काटू शाबे को अपनी टीम में रख रहा हूँ, आर कोजो को अपनी टीम में रख रहा हूँ। इसके अलावा भाई यहाँ पर देखिए ये तीन प्लेयर मैंने यहाँ से ले लिए। इसके अलावा अगर आपको एक प्लेयर ट्राई करना है तो एल नामू तेबी को आप जी एल मिनी जी एल में ट्राई कर सकते हो। अगर इनकी तरफ से टाइटैनिक वुमेन्स की तरफ से पी अटोरो खेलती तो इनको ट्राई कर सकते हो।
बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो यहाँ पर आप देख सकते हो जे लुबांगो को हम अपनी टीम में रखेंगे, आर नानकुम्बा को हम अपनी टीम में रखेंगे। इसके अलावा आर नसांगा को आप जीएल मिनी जीएल में रोटेशन में ले सकते हो, बट स्मॉल लीग में काफ़ी रिस्की पिक रहेंगी तो मैं अभी के लिए ट्राई नहीं कर रहा हूँ। यहाँ से अगर बात करें तो यहाँ से आपको जो दो प्लेयर लेने हैं उसमें भाई अभी के लिए मैं ई अवोरी को ले रहा हूँ और यहाँ से भाई अब तो गड़बड़ हो जाएगी। यहाँ से भाई मैं अभी के लिए ले रहा हूँ एस नजेम्बा को और एन एच कानसीमे को। रीज़न क्या है ई अवोरी को ड्रॉप करना, क्योंकि इनके क्रेडिट हमारे से मैनेज नहीं हो रहे हैं और क्रेडिट आपको मैनेज करने हैं तो फिर भाई आपको यहाँ से कोई एक मतलब जैसे थोड़ा सा लो क्रेडिट प्लेयर यहाँ से लेना पड़ेगा। अब यहाँ से आप ले सकते हो ई अवोरी को, बट ये मेरे को थोड़ा ज़्यादा रिस्की लग रहा है। यहाँ से भाई अभी के लिए मैं अपनी टीम में लेके जाऊँगा डी काटू शाबे को। और टीम प्रीव्यू कुछ इस प्रकार का रहेगा। मैंने पाँच दो का मतलब कॉम्बिनेशन बनाया इन फेवर ऑफ टाइटैनिक वुमेन्स। बाकी जो भी फाइनल टीम रहेगी वो तो आपको मैं टेलीग्राम पर दे ही दूंगा। कैप्टनसी की बात करें तो नो डाउट जे लुबांगो को देने वाला हूँ। वीसी की अगर बात करें तो एस नजेम्बा आपके लिए बहुत अच्छी सी वीसी की दावेदार रहेंगी। इसके अलावा आर नानकुम्बा को आप ट्राई कर सकते हो, बट जो मेरी अभी के लिए वीसी रहने वाली है वो रहने वाली है भाई डी काटू शाबे। बहुत ही शानदार प्लेयर है, बहुत ही गजब प्लेयर है, ठीक है। तो इनके ऊपर भाई मैं अभी ट्रस्ट दिखा रहा हूँ। बाकी फाइनल टीम जो भी रहेगी ना वो स्टार्टिंग सेवन आने के बाद मैं आपको टेलीग्राम पर देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। अभी के लिए आप इस टीम को सेव करके कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, और वहां पर आपको छह जीएल की टीम भी दूंगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।